आज हम देखते हैं कि पेट्रोलियम के इतने भाव बढ़ते हैं, फिर भी हम इतने वाहन साधनों का उपयोग कर रहे हैं। पर क्या आधुनिक समय में इनकी आवश्यकता रह गई है? थोड़ा विचार करें। अगर शासन चाहे तो सभी प्रकारों के वाहनों की गतिविधि को रोका जा सकता है, क्योंकि इंटरनेट के युग में हर वार्ता, हर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग संभव है। तो विभिन्न प्राइवेट सेक्टर और शासकीय कार्यालयों की मीटिंग रखना क्या आवश्यक है? जो भी निर्देश हैं वो मोबाइल से या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए दिए जा सकते हैं। प्रश्न पूछे जा सकते हैं, उनके समाधान पूछे जा सकते हैं और जो जहाँ है वहीं से कार्य करने लग जाए तो विभिन्न प्रकार के आवागमनों की कोई आवश्यकता ही नहीं रहेगी। आज जो संकल्पना घर बैठकर कार्य करने की है, उसकी परम आवश्यकता है कि लोग ऑफिस का काम घर से ही निपटा लें, ताकि उनको आने जाने की कोई ज़रूरत ही नहीं पड़े। इससे राष्ट्र का कई गुना पेट्रोलियम पदार्थ बचेगा और उसके साथ वायु प्रदूषण भी बचेगा। ये जो बार बार मीटिंगें ली जाती है, उसमें लोग आते जाते हैं, उससे आवागमन बहुत बढ़ जाता है और उसी के कारण प्रदूषण भी बढ़ रहा है। लोग अपने निजी निजी वाहन लेकर आते हैं और उससे प्रदूषण कई गुना बढ़ जाता है। इसके साथ प्रत्येक गांव, नगर एक स्वयं में इकाई हो, वहाँ सब कार्य की सुविधा हो, सभी कार्यालय हो, उनको किसी दूसरे शहर जाने की आवश्यकता ही ना पड़े। सब कार्य उन्हीं के गांव में हो जाए या उन्हीं के शहर में निपट जाए। सिर्फ वही कार्य बचें जो आवश्यक हैं, जैसे मंडी में अनाज ले जाना, किसी के उपचार के लिए जाना या मरीज का किसी अस्पताल में जाना। परंतु हर गांव या नगर दस पंद्रह गांव के बीच में एक अस्पताल होना चाहिए, जहां उसके विभिन्न ऑपरेशन, उपचार आदि हो जाए। उनको 100 200 किलोमीटर, 600 किलोमीटर, 700 किलोमीटर ऐसे आवागमन ना करना पड़े। जो जहां है वहीं से उसका कार्य हो जाए तो आना जाना बिल्कुल कम किया जा सकता है और यही पेट्रोलियम के बचत का वास्तविक उपाय है। आधुनिक समय में जब इंटरनेट इतना पावरफुल है, कहीं किसी को जाने की कोई आवश्यकता ही नहीं है। सिर्फ पर्यटन के लिए मनुष्य जाए या स्वस्थ कार्यों के लिए जाए, शासकीय या अशासकीय कार्यों के लिए आवागमन बिल्कुल बंद हो जाना चाहिए। अगर जो जहाँ है वहीं से उसका कार्य किया जा सकता है तो उसको कार्यालय आने की आवश्यकता भी नहीं होनी चाहिए। विभिन्न प्रकार की मीटिंगें, कार्यशालाएं आदि बंद हो जानी चाहिए। जो भी आवश्यक निर्देश है एक वीडियो के रूप में या वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के रूप में दिए जा सकते हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के तहत हम सवाल जवाब भी पूछ सकते हैं, अपनी समस्याओं का समाधान भी पूछ सकते हैं। फ़ोन नंबर से फ़ोन लगाकर भी उनसे चर्चा की जा सकती है। तो फिर विभिन्न प्रकार की मीटिंगों का कोई प्रयोजन नहीं है।
व्यक्ति के जाति प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, विभिन्न प्रकार के प्रमाण पत्र, सुविधाएँ उनके गाँव में ही मिल जानी चाहिए। दस पंद्रह गाँव के बीच में कपड़ों की फैक्ट्री, गुड़ की फैक्ट्री, आवश्यक अनाज, दालें सब उपलब्ध रहनी चाहिए और वही भाव पे उपलब्ध रहेगी जो पूरे भारत में है। यदि हर गाँव अपने आर्थिक रूप से निर्भर हो जाए तो सभी गाँव में एक ही भाव होगा, क्योंकि विभिन्न शहरों से आवागमन के कारण ही भाव बढ़ता है। प्राचीन काल में हर गाँव आत्मनिर्भर थे। वहाँ जुलाहा, लुहार, बढ़ई सभी एक साथ रहते थे। इस कारण से इतनी गरीबी नहीं थी। सभी एक दूसरे का सहयोग करते थे और शांति से जीवन यापन करते थे। आज वही आवश्यकता है कि हर गाँव आत्मनिर्भर हो जाए, हर किसी भी व्यक्ति को बाहर जाने की आवश्यकता ही ना हो। बार बार आने जाने से ही पेट्रोलियम की आवश्यकता बनी हुई है, सड़कों पर जाम लगे हुए हैं। तो सरकार को इस बारे में विचार करना चाहिए कि जिन कार्यों को उसी स्थान पे कर्मचारी है या व्यक्ति है वहीं से कर सके तो उसको कहीं आने जाने की आवश्यकता न हो, उसके कार्य के द्वारा ही उसकी मूल्यांकन किया जाए। तो कई लाखों टन पेट्रोलियम की बचत हो सकती है। हर गाँव में लघु उद्योग, कुटीर उद्योगों को बढ़ावा दिया जाए और लोग अपनी आवश्यकता वहीं से पूरी करें और राष्ट्र निर्माण में सहयोग प्रदान करें। धन्यवाद। वीडियो पसंद आया तो उसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने की कृपा करें। Thank you.